नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार।
मध्य प्रदेश के हरदा में पटाखा फैक्ट्री में ब्लास्ट से हड़कंप मच गया। हादसे में 11 लोगों की मौत हो गई, वहीं कई घायलों की स्थिति गंभीर बनी हुई है। मौके पर मौजूद एनडीआरएफ की टीम मलबे में दबे लोगों को निकाल रही है। टीम जब जेसीबी से मलबा हटा रही थी, इस दौरान एक और धमाका हो गया। जिला अस्पताल प्रबंधन के अनुसार एक सौ चौहत्तर घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इनमें चौंतीस गंभीर घायलों को भोपाल, इंदौर और नर्मदापुरम रेफर किया गया है। पटाखों की यह फैक्ट्री हरदा शहर में ही मगरधा रोड पर बैरागढ़ गांव में है। धमाका मंगलवार सुबह करीब 11 बजे हुआ। धमाके की चपेट में आने से कई राहगीर वाहन समेत दूर उछल गए। धमाका इतना तेज था कि कई किलोमीटर तक इसकी आवाज़ सुनाई दी। आग की लपटें और धुएं का गुबार दूर से देखा जा रहा था। करीब एक घंटे तक धमाके होते रहे। मिली जानकारी के मुताबिक फैक्ट्री के आसपास बने घरों में बारूद रखा था। धमाकों के बाद 60 घरों में आग लग गई। एहतियातन 100 से ज़्यादा घरों को खाली कराया गया है। हरदा के आसपास के सात जिलों की फायर ब्रिगेड बुलाई गई है। आग लगने का कारण फिलहाल अज्ञात है। हादसे पर प्रधानमंत्री Narendra Modi ने दुख जताया है। वहीं PM Narendra Modi द्वारा मृतकों के परिजनों को दो लाख रुपए व घायलों को पचास हजार रुपए की आर्थिक सहायता देने का निर्णय लिया गया है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने मंत्रालय में सभी कलेक्टर और कमिश्नर के साथ ऑनलाइन बैठक की। इसमें कलेक्टरों को जिले में संचालित पटाखा फैक्ट्री का संचालन लाइसेंस की शर्तों के अनुसार हो रहा है या नहीं, इसकी जांच करने के निर्देश दिए हैं। सभी कलेक्टर 24 घंटे में गृह विभाग को रिपोर्ट सौंपेंगे। सीएम ने मृतकों के परिजनों को चार चार लाख रुपए की तत्काल सहायता देने के भी निर्देश दिए हैं। वहीं मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि घटना के जिम्मेदारों पर सख्त कार्रवाई होगी, किसी भी लापरवाह अफसरों को छोड़ा नहीं जाएगा। सरकारी भर्ती परीक्षाओं में पेपर लीक और नकल करने पर आरोपियों को अधिकतम 10 साल की जेल और एक करोड़ रुपए जुर्माना देना पड़ेगा। केंद्र सरकार ने मंगलवार को इन पर रोक लगाने के लिए पब्लिक एग्जामिनेशन बिल पास कर दिया है। अब इसे राज्यसभा में भेजा जाएगा। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के पर्सनल सेक्रेटरी विभव कुमार और आम आदमी पार्टी के कोषाध्यक्ष और सांसद एनडी गुप्ता के घर पर मंगलवार को ईडी की रेड हुई। दिल्ली में आम आदमी पार्टी नेताओं और उनसे जुड़े लोगों के करीब 10 ठिकानों पर जांच एजेंसी तलाशी ले रही है। ईडी की यह कार्रवाई दिल्ली जल बोर्ड से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में हो रही है। प्रधानमंत्री Narendra Modi मंगलवार 6 फरवरी को गोवा दौरे पर थे। वहां सबसे पहले उन्होंने oil and natural gas corporation के सी सर्वाइवल सेंटर का उद्घाटन किया। इसमें समुद्री रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए ट्रेनिंग दी जाएगी। इसमें हर साल 10 से पंद्रह हजार लोगों को ट्रेंड किया जाएगा।
इसके बाद पीएम मोदी ने इंडिया एनर्जी वीक 2024 का उद्घाटन किया। ये कार्यक्रम 9 फरवरी तक चलेगा। पीएम मोदी विकसित भारत विकसित गोवा दो कार्यक्रम में शामिल हुए। वहां 1330 करोड़ से ज़्यादा की परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। मध्य प्रदेश में मौसम फिर से बदल गया है। मंगलवार सुबह कई शहरों में घना कोहरा रहा। भोपाल में विजिबिलिटी घटकर 50 मीटर रह गई। वहां सुबह ओस भी गिरी। जबलपुर, उज्जैन में भी विजिबिलिटी घट गई। प्रदेश में तीन दिन वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की एक्टिविटी रही। इस वजह से ग्वालियर, चंबल समेत प्रदेश के कई जिलों में हल्की बारिश का दौर रहा। सोमवार को भी ग्वालियर में मौसम बदला रहा। बूंदाबांदी के साथ दिन का टेम्परेचर बीस दशमलव छह डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।